जय हिंद दोस्तों, आज के एक और इस नए वीडियो में हम जानेंगे iOS के विषय में। इस वीडियो में हम समझेंगे कि आखिर ये iOS क्या होता है, आज के समय में इस iOS का यूज क्या है और कहां पर इसको यूज किया जाता है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं और जानते हैं। दोस्तों ये जो iOS है इसका पूरा नाम है iPhone operating system. iPhone Apple company का है और Apple कंपनी के जितने भी डिवाइस आज के समय में आप यूज़ करते हैं, फिर चाहे वो iPhone हो, iPad हो, मैकबुक हो या Apple की वॉचेस हो, इन सभी के अंदर जो operating system है वो iOS है, यानी कि iPhone operating system है। दोस्तों किसी भी स्मार्टफोन को या किसी भी टेक्नोलॉजी रिलेटेड प्रोडक्ट को यूज़ करने के लिए एक operating system की ज़रूरत होती है। operating system का मतलब होता है एक ऐसा सिस्टम जिसके जरिए आप उस डिवाइस को ऑपरेट कर सकें, उसको आप एक्सेस कर सकें। बिना किसी operating system के आप ना तो कोई फ़ोन चला सकते हैं, ना कोई आप कंप्यूटर चला सकते हैं। आज के समय में जैसे Apple का अपना एक operating system है जिसका नाम है iOS, उसी तरीके से आप जो एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन्स यूज़ करते हैं, एंड्रॉयड उसमें operating system है और गूगल कंपनी का operating system है एंड्रॉयड। यानी कि जितने भी लोग आप जो एंड्रॉयड के स्मार्टफोन्स यूज़ करते हो, मोबाइल फ़ोन यूज़ करते हो, वो सभी गूगल के operating system एंड्रॉयड का यूज़ करते हैं। उसी तरीके से जब हम बात करते हैं कंप्यूटर्स की, तो माइक्रोसॉफ्ट का नाम आपने ज़रूर सुना होगा और माइक्रोसॉफ्ट का जो operating system है उसको हम कहते हैं यहाँ पर विंडोज़। आप बिना किसी विंडोज़ के operating system के किसी लैपटॉप को यूज़ नहीं कर सकते अगर वो Apple की मैकबुक नहीं है तो। तो इस तरीके से अलग-अलग यहाँ पर operating systems हैं और Apple का अपना operating system है iOS, जिसको हम iPhone operating system के नाम से जानते हैं। Apple ने सबसे पहली बार साल 2007 में जून में अपने पहले iPhone के साथ इस iOS को लॉन्च किया था। जब सबसे पहली बार इसको लॉन्च किया गया तो इसको इनिशियली शुरुआत में iPhone operating system इस नाम से जाना जाता था। शुरुआत में इसको शॉर्ट नेम iOS से नहीं जाना जाता था, लेकिन साल 2010 में इसको शॉर्ट में iOS कर दिया गया और फिर जहां भी इसका नाम आता वो iOS आता, ना कि iPhone operating system. अब यहाँ पर ये जो iOS है, जो Apple कंपनी का operating system है, Apple कंपनी इसमें हर साल कोई ना कोई नया सुधार करती गई, नया चेंज लाती गई, जिसके चलते इसके अलग-अलग वर्जन्स हो गए। जैसे सबसे पहला वर्जन iOS 1 2007 में लॉन्च किया Apple ने, दूसरा किया 2008 में जिसका नाम था iOS 2, iOS 3 किया 2009 में, iOS 4 किया 2010 में, और ऐसे करते करते उसको इंप्रूवमेंट करते करते आज 2024 के अंदर iOS का सेवनटीन्थ वर्जन हमको देखने को मिल रहा है, यानी कि iOS 17 आज हमको 2024 में Apple कंपनी की तरफ से देखने को मिल रहा है। अब ये जो हर साल कंपनी सुधार करती है, इसमें कुछ मेजर चेंजेस मैं आपको बताऊं, कुछ बड़े बदलाव।
तो जब शुरुआत में आईफोन्स आए थे तो उनमें टच आईडी देने लगे, यानी कि आपके फिंगरप्रिंट से आपका स्मार्टफोन जो iPhone था वो लॉक अनलॉक होने लगा। उसके बाद फेस आईडी देने लगे कि फेस से आपका फ़ोन लॉक अनलॉक होने लगा। इसके बाद यहाँ पर आपको ये जो सेंसर्स हमको देखने को मिलते हैं कि हम कॉलिंग करते हैं तो सेंसर ऑन हो जाते हैं, वो सेंसर्स कंपनी ने लाए। इसके बाद एक सीरी है, सीरी करके एक सॉफ्टवेयर है जिसको आप वॉइस कमांड दे सकते हैं, जिससे आप कुछ भी क्वेश्चन कर सकते हैं, तो उसको भी लाया गया। इसके बाद डायनामिक आइलैंड को लाया गया जिसमें आपके नोटिफिकेशंस को कस्टमाइज आप कर सकते हैं। ऐसे बहुत सारे फीचर्स को, सॉफ्टवेयर अपडेट्स को अलग-अलग वर्जन्स के जरिए लाया गया। और आज के समय में ये जो Apple का iOS है, इसी के साथ Apple कंपनी दुनिया की नंबर वन स्मार्टफोन ब्रांड बन चुका है। तो आप सोच सकते हैं कि जो किसी भी कंपनी का अपना operating system होता है, जैसे Apple का iOS है, वो कितना ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है, कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो बेसिकली ये जो iOS है ये operating system है, यानी Apple के जितने डिवाइसेस हैं उनको ऑपरेट करने के लिए एक सिस्टम की ज़रूरत होती है और उस सिस्टम को हम कहते हैं iOS, यानी कि iPhone operating system. मैं उम्मीद करता हूं आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि आखिर ये iOS क्या होता है। और ऐसी जानकारी भरे वीडियोस को देखते रहने के लिए हमारे इस YouTube चैनल को अभी सब्सक्राइब करें।